नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज हम डिस्कस करेंगे Gates of Hell के बारे में या दरवासा नेचुरल क्रेटर के बारे में जो तुर्कमेनिस्तान में स्थित है। तुर्कमेनिस्तान में एक फेमस डेजर्ट है काराकुम डेजर्ट। काराकुम डेजर्ट में जैसे इस फोटो में आप देख सकते हो, इस तरीके का एक फॉर्मेशन है जिसमें से नेचुरल गैस निकलता है और ये नेचुरल गैस पिछले 40 सालों से जल रहा है। तो रिसेंटली तुर्कमेनिस्तान का प्रेसिडेंट गुरबांगुली बर्दी मुखमेडोव ने यह ऑर्डर किया है ये दरवासा नेचुरल गैस क्रेटर को एक्सटिंग्विश किया जाए, citing ecological damage and economic concerns. आप देखिए दोस्तों, नेचुरल गैस का मेन कंटेंट्स क्या-क्या है आपको पता होनी चाहिए। Methane, ethane, propane and butane. अब नेचुरल गैस का 70 टू 90% जो है ना दोस्तों वो मीथेन है और आपको पता है मीथेन कितना खतरनाक टाइप का एक गैस है। वैसे मीथेन इसे ग्रीन हाउस गैस, ये बात आपको पता होगा। अब कार्बन डाइऑक्साइड जो ग्रीन हाउस गैस है ना, उससे कम से कम 80 टाइम्स खतरनाक है मीथेन, पर मीथेन का जो परसेंटेज है वो कम है एटमॉस्फेयर में, इसलिए इतना प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, ठीक है। वैसे मीथेन जो इस तरह निकल रहा है इसमें इकोलॉजिकल कंसर्न्स बहुत ज्यादा है एंड साथ-साथ में इकोनॉमिक कंसर्न्स भी है, तो इसलिए तुर्कमेनिस्तान का प्रेसिडेंट ने ऑर्डर किया है इसे एक्सटिंग्विश किया जाए। सबसे पहले आप तुर्कमेनिस्तान का मैप देख लीजिए। Turkmenistan one of the major Central Asian country है जो अपना वेस्टर्न बॉर्डर कैस्पियन सी के साथ शेयर करता है, northern border Kazakhstan and Uzbekistan, southern border Iran and Afghanistan के साथ। अब तुर्कमेनिस्तान में इंपॉर्टेंट एक डेजर्ट है काराकुम डेजर्ट, इसे ब्लैक सैंड भी बोलते हैं। तुर्कमेनिस्तान का 70% एरिया जो है काराकुम डेजर्ट है और एक छोटा डेजर्ट है तुर्कमेनिस्तान में, वो है अराल काराकुम। और ये जो वाटर बॉडी आप देख रहे हो ना दोस्तों, ये है Aral Sea. Aral Sea is in the borders of Kazakhstan and Turkmenistan. अब ये जो plain of the central Karakum area है that runs from the Amu Darya to the Caspian Sea along the same incline as the river. देखिए दोस्तों क्या बता रहे इधर, एक इंपॉर्टेंट रिवर है तुर्कमेनिस्तान में, वो है अमू दरिया। अमू दरिया का कोर्स आप इधर देख सकते हो, काराकुम डेजर्ट के साथ साथ ये भी कैस्पियन सी की ओर फ्लो होता है। अब दोस्तों what is the Gates of Hell? देखिए Gates of Hell इसे कॉमनली बोलते हैं, टेक्निकली इसका नाम दरवासा नेचुरल क्रेटर है। दरवासा उस विलेज का नाम है जहां एक क्रेटर स्थित है। ये तुर्कमेनिस्तान का कैपिटल अशगाबाद से 260 किलोमीटर नॉर्थर्न साइड में लोकेटेड है। The site is 60 metres wide and 20 metres at its depth, right. अब इसके ओरिजिन के बारे में एक कहानी है दोस्तों। कहानी यह है कि 1971 में सोवियत जियोलॉजिस्ट ऑयल ड्रिल कर रहा था डेजर्ट में। वैसे आपको एक चीज पता होगा कि 1990 से पहले Turkmenistan was a part of USSR, नहीं तो सोवियत यूनियन का एक पार्ट था, ठीक है। तो 1971 में सोवियत जियोलॉजिस्ट जब ऑयल ड्रिल कर रहा था एक पॉकेट ऑफ नेचुरल गैस में हीट हो गया, तब से उधर से नेचुरल गैस निकल रहा है। अब इतना सारा नेचुरल गैस निकल रहा था तो जियोलॉजिस्ट ने क्या सोचा, इसे आग लगा देते हैं। देखिए कहीं कहीं नेचुरल गैस एटमॉस्फेयर में लीक नहीं होने के लिए उसे जला दिया जाता है। तो उसी तरह जियोलॉजिस्ट ने यह सोचा थोड़ा बहुत नेचुरल गैस निकल रहा होगा वो जल के खत्म हो जाएगा, पर पिछले 40 साल से ये कंटिन्यूसली जल रहा है, राइट। 2018 में प्रेसिडेंट इसका नाम चेंज करके शाइनिंग ऑफ काराकुम करके कर दिया गया। अब दोस्तों कहानी अलग, सालों बाद 2013 में एक कैनेडियन एक्सप्लोरर जॉर्ज कुरोनिस ने इधर एक एक्सपीडिशन कंडक्ट किया और इन्होंने ये डिस्कवर किया no one actually knows how this hellish inferno came to be. मतलब ये आग कैसे लग गया किसी को एक्चुअली मालूम नहीं है, ये बस एक कहानी है सोवियत जियोलॉजिस्ट ने लगाया होगा करके। वैसे लोकल तुर्कमेन जियोलॉजिस्ट का कहना यह है ये जो गैपिंग 1960s में फॉर्म हुआ होगा, ना कि 1980s में। आप देखिए 1960s में Turkmenistan was under Soviet rule, ये बात आपको पता है। तो तब ये ऑयल गैस वगैरह हाईली प्राइस्ड कमोडिटीज थे, इसलिए इनके क्रिएशन के बारे में जितने भी इंफॉर्मेशन है वो सब टॉप सीक्रेट इंफॉर्मेशन करके क्लासीफाई करके रखा है। तो इसके बारे में ज़्यादा कोई आइडिया या इंफॉर्मेशन किसी के पास नहीं है। वैसे ये जो दरवासा नेचुरल क्रेटर है ये बहुत दूर से दिखेगा क्योंकि इतना भयंकर आग है और इसकी जो हीट है वो भी काफ़ी दूर से आपको महसूस होगा क्योंकि इसमें से जो सल्फर निकलता है ना उसकी जो बर्निंग इंपैक्ट है वो कहीं ज़्यादा है। आप जितना पास जाओगे उतना आपको हीट फील होगा। वैसे दोस्तों आपको एक डाउट आया होगा इसमें सल्फर कहाँ से आ गया। देखिए नेचुरल गैस में सल्फर भी प्रेजेंट है in the form of hydrogen sulphide, right. Now why Turkmenistan want to close it? देखिए सीधी सी बात है, अगर इतना नेचुरल गैस एक क्रेटर से निकल रहा है उसका इकोलॉजिकल इंपैक्ट तो होगा ही। और जिस विलेज में ये क्रेटर स्थित है उधर कम से कम 350 लोग हैं जिनकी लाइफ खतरे में है। ऊपर से 2021 में ब्लूमबर्ग में एक आर्टिकल आया था, उसमें यह बोला गया तुर्कमेनिस्तान का जो स्टेट कंट्रोल एनर्जी सेक्टर है ना, this is one of the world's worst emitters of green house gas methane. मैंने आपको पहले ही बता दिया मीथेन गैस जो है CO2 से, कार्बन डाइऑक्साइड से काफ़ी खतरनाक गैस है। अब इसका जो एमिशन है ये रिड्यूस करना बहुत ज़रूरी है, तो इसलिए तुर्कमेनिस्तान अभी ये एक्सटिंग्विश करना चाहता है, ये नेचुरल गैस जो निकल रहा है ना उसे बंद करना चाहता है। और देखिए दुनिया में जितना onshore oil and gas operation चल रहा है ना, जिसमें से इंटेंस मीथेन रिलीजेस होता है, टॉप 50 में से 31 तुर्कमेनिस्तान में स्थित है। और 2021 में इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का एक एस्टिमेट आया था, उसमें यह बोला गया तुर्कमेनिस्तान का जो ओवरऑल मीथेन एमिशंस है ये रशिया, यूएस, ईरान, इराक के जस्ट बाद है, मतलब fifth largest overall methane emitter है तुर्कमेनिस्तान। वैसे अगर आप मीथेन एमिशंस इंटेंसिटी देखोगे तो तुर्कमेनिस्तान का सेकंड पोजीशन है। अब ये ओवरऑल मीथेन एमिशंस और मीथेन एमिशन इंटेंसिटी में फर्क है। मीथेन एमिशंस इंटेंसिटी मतलब होता है द लीक रेट और ratio of methane emissions to the natural gas produce, मतलब जितना नेचुरल गैस प्रोड्यूस हो रहा है उसमें से कितना लीक हो रहा है, समझ रहे हो ना आप? मतलब तुर्कमेनिस्तान में जितना नेचुरल गैस प्रोड्यूस हो रहा है उसमें से जो मीथेन लीक हो रहा है ना, जो कि नहीं होना चाहिए, वो हिसाब से तुर्कमेनिस्तान सेकंड हाईएस्ट एमिटर है मीथेन का। अब दोस्तों फाइनली इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के बारे में बात हुआ ही है, तो इसके बारे में भी ब्रीफली डिस्कस कर लेते हैं। एक ऑटोनॉमस इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है within the OECD framework. OECD मतलब organisation for economic cooperation and development. ये 1974 में क्रिएट हुआ था। किस लिए? To help coordinate a collective response to major disruptions in the supply of oil. Basically supply of oil साथ साथ में एनर्जी रुकना नहीं चाहिए, ये सप्लाई चेन को एकदम जारी रखना है, उसी के लिए ये कलेक्टिवली रिस्पॉन्ड करते हैं। इसमें करीब 30 मेंबर कंट्रीज है। इसका हेडक्वार्टर्स पेरिस फ्रांस में है। इसकी जो मिशन है वो चार एरिया के ऊपर फोकस्ड है। एक तो एनर्जी सिक्योरिटी इंश्योर करना है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट साथ साथ में, और साथ साथ में एनवायरमेंटल अवेयरनेस भी फैलाना है एंड वर्ल्ड वाइड एंगेजमेंट भी रखना है। इनके मेजर रिपोर्ट्स कौन कौन सा है, this is important. Global energy and CO two status report, world energy outlook, world energy statistics, world energy balances and energy technology perspectives. ये सारी इनके इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स है, ध्यान दीजिएगा। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको समझ में आया होगा। आप मुझे कमेंट बॉक्स में प्लीज़ बता दीजिएगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.